नमस्ते traders, चलिए देख लेते हैं आज मार्केट ने किस किस तरीके से कामकाज किया और मंथली एक्सपायरी किस तरीके से बीती थी, हमारे लिए सीखने लायक क्या क्या चीज़ें थी वो सब देख लेते हैं हम यहाँ पर। वैसे आज मैं खुद लाइव ट्रेडिंग की वीडियो रिकॉर्ड कर रहा था, पर क्योंकि मॉर्निंग के टाइम मैं घर से बाहर था, पर मैं मतलब बैठा हुआ था कहीं पर, तो मैं रिकॉर्ड कर ले रहा था आराम से। पर केवल छः सात मिनट की वीडियो हुई थी जो मैंने पहला ट्रेड किया था, लॉस हो गया था, वहाँ तक ही मैंने रिकॉर्ड किया था। उसके बाद मैंने रिकॉर्डिंग बंद कर दी थी और उसके बाद बहुत सारे ट्रेड्स किए, तो इसलिए आज मैं लाइव रिकॉर्डिंग नहीं डाल रहा हूँ, छोटी वीडियो है, मैं सारी चीज़ें आपको यहीं पर समझा देता हूँ। तो देखिए मार्केट आज इस जगह के आसपास ओपन होता है, मार्केट यहाँ पर ग्रीन कैंडल बना के ओपन होता है। अच्छा हाँ traders, शुरू होने से पहले एक बहुत ही ज़रूरी अनाउंसमेंट ये है कि कल परसों से शायद हमारा परसों हमारा वन अक्टूबर है, तो फर्स्ट अक्टूबर से AATMNIRBHAR OPTION BUYING COURSE का थर्ड बैच स्टार्ट हो रहा है। यहाँ पर मैं आपको सारी चीज़ें एकदम स्ट्रक्चर्ड तरीके से बताने की कोशिश करता हूँ, ज़ीरो से लेके वन तक। मतलब अगर आपको ऑप्शन ट्रेडिंग के बारे में कुछ नहीं पता, बस आप बेसिक मार्केट के बारे में जानते हैं, तो भी आप एक बहुत अच्छा ऑप्शन ट्रेडर बन सकते हैं। और अगर आपको आप मीडिया में मतलब आपको चीज़ें पता हैं, फिर भी आपको मतलब लग रहा है थोड़ी थोड़ी चीज़ें कहीं इधर उधर गड़बड़ हो रही है, तो भी आप इसको ज्वाइन कर सकते हो और आपको सारी चीज़ें यहाँ पर पता चल सकती है। मैं आपको केवल अपना स्टाइल बताता हूँ पूरा, मतलब जिस तरीके से मैं ट्रेड करता हूँ, मेरा ट्रेडिंग सिस्टम क्या है, मैं मॉर्निंग ट्रेड्स के लेते समय क्या क्या चीज़ें देखता हूँ, वो सारी चीज़ें मैं वहाँ पर आपको एक्सप्लेन करता हूँ। तो अगर आप चाहें तो आप ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए देख लेते हैं आज मार्केट किस तरीके से यहाँ पर काम कर रहा है। अगर आप देखोगे तो यहाँ पर जो मार्केट की ओपनिंग होती है वो प्रीवियस डे के रेंज में होती है, और प्रीवियस डे के रेंज में जब भी ओपनिंग होती है तो मैंने कई बार बोला तो हमें प्रीवियस डे के लेवल्स के हिसाब से काम करना पड़ता है। तो आप यहाँ पर देखोगे मार्केट की ओपनिंग यहाँ कहीं होती है, जो ये एकदम सपोर्ट एग्जैक्ट लेवल्स नहीं थे, यहाँ सपोर्ट के आसपास ओपन हो, मार्केट यहाँ से ऊपर चलते गया। तो मार्केट जब ये डायरेक्ट ऊपर जा रहा था तो यहाँ पर हम कुछ नहीं कर सकते। जैसा मैं बोलता हूँ कि मैं प्राइस एक्शन को ट्रेड करता हूँ, मैं रिट्रेसमेंट को ट्रेड करता हूँ, मतलब price action, pull back, retracement, chart pattern, ये सारी चीज़ें बने या फिर कोई साइकोलॉजिकल कुछ लेवल्स मिले मुझे जिसके हिसाब से मैं ट्रेड कर सकूँ। तो यहाँ पर देखिए मार्केट ऊपर गया, फिर यहाँ से डायरेक्ट नीचे आ गया। तो ये ऊपर जाना नीचे आने में मैं कुछ नहीं कर सकता था यहाँ पर। फिर उसके बाद मार्केट इस लेवल पे होल्ड कर रहा था। देखिए मेरा एक रूल है कि अगर मार्केट प्रीवियस डे की, मतलब मैं इसको डिटेल में कोर्स में डिस्कस करता हूँ, यहाँ बस आपको बता दे रहा हूँ कि अगर मार्केट प्रीवियस डे के रेंज में ओपन होता है और लास्ट के टाइम में एक डायरेक्शनल मूवमेंट मिलता है तो उस दिन हम उसी डायरेक्शन में मूवमेंट एक्सपेक्ट कर सकते हैं। ऐसा बहुत सारे एग्जाम्पल पीछे भी होगा अगर आप चार्ट खोल के देखोगे। तो मेरा जो पॉसिबल डायरेक्शन था ना वो डाउन साइड ही था, मतलब मैं यहाँ बैठा हुआ था कि डाउन साइड का ही मैं ट्रेड लूँगा, पर मतलब मुझे ये पता था कि मार्केट डाउन साइड आएगा तो मेरे लिए अच्छी कंडीशंस बनेंगी वहाँ पर, क्योंकि मेरा सेटअप ऐसा है जो मुझे बार बार ऐसा मूवमेंट दे चुका है पहले, मैंने ऐसे कभी कई बार प्रॉफिट किए हैं पहले, तो मुझे आज भी अच्छा प्रॉफिट मिल सकता था। लेकिन देखिए यहाँ पर मार्केट करता है क्या, नीचे आया और यहाँ पर उसने लो को ब्रेक नहीं किया। मैं कई बार आपको बोलता हूँ ये मेरे लिए जो वो होता है सिग्नल होता है कि मार्केट का स्ट्रेंथ कैसा है, जो मार्केट के स्विंग्स बन रहे हैं वो क्या हो रहे हैं। तो आप यहाँ देखोगे तो ये कैंडल का लो यहाँ है, तो इसका लो यहाँ है, इसका लो यहाँ है, तो ये तीनों हायर लोज लगे और उसके बाद यहाँ पर जो ट्रेंड लाइन आ रही थी उसके ब्रेकआउट पे मैंने यहाँ पर कॉल ट्रेड किया था। मैं आपको एग्जैक्ट बताता हूँ। मैं मुझे आपसे एक और ज़रूरी चीज़ शेयर करना है जो मैं थोड़ी देर में बताऊँगा।
वो कुछ एक साइकोलॉजिकल पॉइंट है जो अभी अभी मैंने ऑब्जर्व किया मार्केट के बारे में, मतलब मैंने अपने खुद के बारे में ऑब्जर्व किया, बताता हूँ मैं अभी आपको। तो आप देखिए यहाँ पर ऐसे बन रही थी और यहाँ पर एक ऐसी ट्रेंड लाइन आ रही थी इस जगह पर। तो आप देखोगे यहाँ पर रुका, मार्केट का ब्रेकआउट आया, तो इस ब्रेकआउट पर मैंने ट्रेड किया। क्यों? मुझे लगा कि मार्केट नीचे आया तो कुछ लोगों ने सेल किया होगा, ऊपर जाके रिटेस्ट करके फिर दोबारा नीचे आया। तो जो लोग फोमो में एंट्री करते हैं उन्होंने यहाँ पर सेल वगैरह कुछ किया होगा, तो ऊपर मार्केट हो सकता है इनको ट्रैप करके फिर अब ऊपर की तरफ जा रहा है, हाई ब्रेक करते हैं। मैं ज़्यादा मोमेंटम एक्सपेक्ट नहीं कर रहा था। आप वहाँ देखोगे लेवल था कुछ, तो मैं सोचा था प्रीवियस डे हाई ब्रेक करके थोड़ा और ऊपर की मोमेंटम करेगा, फिर यहाँ से रेजिस्टेंस लेके नीचे की तरफ फॉल करेगा। तो ये सोच के मैंने यहाँ पर कॉल साइड की पोजीशन बनाई। अब देखिए क्या ये यहाँ मैंने कुछ गलती की, तो यहाँ मेरा सेटअप था, मैं कई मैंने कई बार ऐसे यहाँ पर ट्रेड ले लिया, ये ऐसी पॉसिबिलिटी भी थी कि मार्केट अपसाइड चले जाए, पर फिर भी मैं यहाँ मेरा यहाँ पर स्टॉप लॉस हुआ। तो स्टॉप लॉस होने के बाद हम दो तीन चीज़ें कर सकते हैं, जिसमें एक तो ये है कि हम यहाँ पर अपने स्टॉप लॉस को एनालाइज करें और अपनी गलती ढूंढें क्या है। सबसे काम तो यही, सबसे ज़रूरी काम तो यही कि हम अपने स्टॉप लॉस को एनालाइज करें कि मेरी गलती क्या हुई यहाँ पर। तो मैंने साफ साफ देखा कि मार्केट एक रेंज में है और जब भी मार्केट रेंज में रहता है तो या फिर रेंज का ब्रेकआउट हो तो हमें डायरेक्शन मिलती है, नहीं तो रेंज के बीच में मार्केट को प्रेडिक्ट कर पाना मुश्किल होता है। तो यहाँ मैंने वही करने की कोशिश की जो मेरी एक गलती थी कि रेंज के बीच में, लेकिन कई बार मैंने ऐसा किया कि मार्केट यहाँ पर मैं ट्रेड लेता हूँ, मार्केट डायरेक्शन में चले जाता है। तो यहाँ मेरा डायरेक्शन भी गलत हो गया और यहाँ मेरा जो रेंज के बीच में मतलब जो प्रेडिक्शन एक तरीके से मैंने प्रेडिक्ट किया कि मार्केट ऊपर जा सकता है, तो मैंने ये ट्रेड होप में लिया था कि मार्केट यहाँ से ऊपर जा सकता है, एनालिसिस कह रही थी ऊपर जा सकता है, यहाँ हाई और लो बन रहा था, पर फिर भी एक चांस था कि मार्केट यहाँ से रेजिस्टेंस लेके नीचे आ जाए। तो इस कारण से मैंने यहाँ कॉल में ट्रेड किया था। तो मैंने तुरंत सोचा कि मेरी कॉल में गलती हो गई, मेरा ओरिजिनल डायरेक्शन तो पुट साइड था। तो जब मार्केट यहाँ पर देखे, मैंने इस लेवल के आसपास 51 मिनट 51 वाली जो कैंडल थी, शायद ये थी या ये थी, यहाँ के मतलब ये जो लो ब्रेक होने लगा ना, तो मैंने यहाँ पर अपना पोजीशन को कट कर दिया पुट साइड को। और उसके बाद मैं मतलब कॉल साइड को, जो मैंने कॉल साइड का पोजीशन लिया था उसको मैंने कट कर दिया। अब मुझे मुझे मैनेज करना था कि अब मैं करूँ क्या, तो या फिर मैं खाली बैठ सकता था, या फिर मैंने सोचा कि मेरी गलती जब कॉल साइड में हो गई तो मैं देखता हूँ क्या करना है नेक्स्ट। तो जब मार्केट ने दोबारा यहाँ पर आप देखोगे होल्ड करके, यहाँ चार कैंडल मार्केट ने होल्ड किया और मार्केट ने इसको ब्रेक किया जब, तो फिर मैंने यहाँ पर पुट का ट्रेड ले लिया इस जगह के आसपास। यहाँ मतलब एग्जैक्ट नहीं लिया मैंने, यहाँ कहीं एंट्री की थी या इधर कहीं की थी एंट्री, एग्जैक्ट ब्रेकडाउन पे नहीं की थी, क्योंकि ये भी एक लेवल आ रहा था, फिर ये भी एक लेवल आ रहा था, तो मैं वेट कर रहा था निकले सारे लेवल। तो यहाँ कहीं के आसपास मैंने अपनी एंट्री बना ली और फिर मुझे यहाँ पर बहुत अच्छा प्रॉफिट दिखने लगा था, मतलब लॉस सारा रिकवर हो गया था। पर यहाँ पर देखिए एक माइंडसेट, मतलब जो मेन बात बतानी हूँ मैं आपको बाद में बताऊंगा। यहाँ एक माइंडसेट देखिए, आपको माइंडसेट बताता हूँ मैं। यहाँ पर मेरा जो लॉस हो गया था, कुछ मान लीजिए एक्स अमाउंट लॉस हुआ था, मैं वो अमाउंट नहीं बताऊंगा आपको क्योंकि क्वांटिटीज़ में इंक्रीज कर रहा हूँ अब धीरे धीरे। एक लेवल पे बहुत, मतलब पहले मैं ज़्यादा अपनी स्टोरी बताऊँ ना, तो जब मैंने स्टार्ट किया था ट्रेडिंग, जब मैं प्रॉफिटेबल हो गया तो मैंने ऐसी अपनी क्वांटिटी बढ़ा ली थी पूरा, मतलब घर से कैपिटल लेके मार्केट में तो धीरे प्रॉफिट तो छोटा छोटा ही होगा, तो मार्केट का प्रॉफिट प्लस घर के कैपिटल से क्वांटिटी इतनी बढ़ा ली थी, पर फिर मुझे कुछ ज़रूरत पड़ी तो इसलिए मुझे अपनी क्वांटिटी रिड्यूस करनी पड़ी। और लगभग बहुत दिन से मेरी क्वांटिटी ऐसे चल रही थी, ऐसे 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 चल रही है। तो अब जो घर का काम था वो ख़त्म हो चुका, तो अब मैं फिर से यहाँ पर क्वांटिटी को इस तरीके से बढ़ाने की कोशिश कर रहा हूँ। इसलिए मैंने वो स्क्रीनशॉट वगैरह नहीं भेजे थे, मैं क्वांटिटी हाइड करके भेज दिया करूँगा आपसे, तो उसका मतलब नहीं है। तो मान लीजिए मेरा यहाँ पर एक्स अमाउंट लॉस हो गया, यहाँ पर मेरा एक्स रुपये लॉस हो गया, तो यहाँ पर जब मेरा प्रॉफिट हो रहा था ना, तो मेरा यहाँ तक आते आते जो मेरा प्रॉफिट था वो लगभग देखिए क्वांटिटी जो मैंने यहाँ ली थी उससे थोड़ी कम तो मैंने कर दी थी क्योंकि मैं रिस्क मैनेज करता हूँ। तो यहाँ पर आते आते मान लीजिए मेरा जो इस जगह के पास आते आते जो मेरा प्रॉफिट था यहाँ पर वो 1.3 या 1.4 हो रहा था, मुझे एग्जैक्टली याद नहीं, मतलब ये अगर एक्स है तो यहाँ पर मेरा फोर एक्स प्रॉफिट हो रहा था, फोर एक्स नहीं, मैं one point four X profit हो रहा था इस जगह पर। तो मतलब ये एक गुना है तो इसका वन पॉइंट फोर गुना प्रॉफिट मेरा यहाँ पर चल रहा था इस जगह पर। तो मैंने यहाँ पर बुक नहीं किया, देखिए बहुत अच्छा प्रॉफिट, अगर पहला ट्रेड होता तो मैंने बुक कर लेता, पर यहाँ मेरे माइंडसेट में आ गया था कि इतना लॉस हो गया अब इतना ही प्रॉफिट है, तो मुझे जो ओवरऑल एम टी एम दिख रहा था वो छोटा दिख रहा था और मेरा व्यू ये था कि मार्केट और नीचे जा सकता है। तो पहली तो मैंने अपनी एनालिसिस सोची, अच्छा मेरा एनालिसिस तो है डाउन साइड का, दूसरा मैंने ये सोचा कि चलो वेट कर ही लेता हूँ, जब मैंने इतना वेट कर लिया तो थोड़ा देर और वेट कर लेता हूँ, क्या पता मुझे आज जो टारगेट होता है ना डेली हमारा, वो डेली टारगेट अचीव हो जाए, जो ये लॉस था वो तो कवर हो चुका था। तो मार्केट यहाँ पर कुछ नहीं किया, तो फिर मैं वेट करते रहा, देखो यहाँ तक चला गया, यहाँ जाते फिर कॉस्ट टू कॉस्ट आ गया, फिर मैं वेट कर रहा था, वेट कर रहा था, जब मार्केट यहाँ पर देखो एक ऐसे लेवल बनाने लगा, इसने इसको ब्रेक किया और जब ब्रेक करके दोबारा फेक करने लगा तो फिर मैंने ये ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट भी था तो मैंने यहाँ पर अपना एग्जिट कर दिया। तो लगभग कॉस्ट टू कॉस्ट हो गया था, मतलब कवर हो गया था, जितना जितना लॉस यहीं पे हुआ था इस जगह के आसपास उतना मेरा यहाँ पर पूरा कवर हो चुका था लॉस इस जगह पर। तो अब उसके बाद देखिए जो मैंने पहली गलती करी कि मैंने कॉल साइड में पोजीशन ले लिया, क्योंकि उस टाइम मुझे अपना डायरेक्शन क्लियर नहीं था। पर उसके बाद मैंने दिन में और तीन चार जगह ट्रेड कर बहुत अच्छे अच्छे ट्रेड मिले आज, पर मैंने सारे ट्रेड्स यहाँ पर पुट साइड में ही लिए थे। पुट साइड मतलब डाउन साइड के लिए, क्योंकि मुझे अपना डायरेक्शन क्लियर हो चुका था। अच्छा, यहाँ पर जो मैं आपको इंपॉर्टेंट चीज़ ये बताने वाला था, जो शायद आप लोग नहीं नोटिस कर पाते होंगे, कि एक होता है यहाँ पर, मतलब मैं अपनी बात बता रहा हूँ, जब मैं यूट्यूब में उतना एक्टिव नहीं था, टेलीग्राम में उतना एक्टिव नहीं था, तो उससे पहले मैं मेरे लॉस तभी भी होते थे, लॉस उस टाइम भी होते थे और मैं अपना लॉस रिस्क में ही रखता था। और अभी भी मेरे जो लॉसेस होते हैं वो रिस्क में ही रहते हैं, पर पहले मुझे लॉस से डर नहीं लगता था, मुझे अपने लॉसेस से एकदम डर नहीं, क्योंकि मुझे पता है इसमें लॉस हुआ मैं मैनेज कर लूँगा नेक्स्ट। पर अब मुझे धीरे धीरे मैंने अपने चेंज एनालाइज किया कि मुझे अपने लॉसेस से डर लगने लगा है। क्या डर लगने लगा? ये नहीं कि मेरा लॉस हो जाएगा, मुझे पता है मेरा लॉस होगा तो मुझे सेटअप है मेरे पास, नेक्स्ट ट्रेड में मेरा प्रॉफिट हो जाएगा, कल प्रॉफिट हो जाएगा। मुझे ये डर लगने लगा है कि अगर मेरा लॉस हो गया तो मैं आप लोग को दिखाऊंगा क्या। इसीलिए मैं ये बार बार आप लोग को बोलते रहता हूँ कि एक्सपेक्टेशन होती है ना एक, तो कुछ लोग ऐसा एक्सपेक्टेशन, जो यूट्यूब का रूल है, यूट्यूब में आप देखते हो कोई लॉस नहीं दिखाना चाहता, जो भी ट्रेडर हैं, जो भी ऐसे जिनका जो साथ हैं, मतलब अपने आप को इन्फ्लुएंसर बोलते हो, कभी लॉस नहीं दिखाते, वो अपना प्रॉफिट दिखाते हैं हमेशा, अपनी विन्स दिखाते हैं। तो इसलिए मैं बोला कि एक्सपेक्टेशन डाल लीजिए कि लॉस सबका होता है, कोई प्रॉफिटेबल ट्रेडर होना अलग है। प्रॉफिटेबल ट्रेडर मतलब ये नहीं होता है कि उसका हर ट्रेड में प्रॉफिट हो, उसका हर दिन प्रॉफिट हो। तो अगर मतलब मेरे भी लॉस होते हैं और मैं आपको वो दिखाता हूँ अब, मतलब अगर देखिए मैंने लॉस भी पोस्ट किया, अगर मैंने उसका स्क्रीनशॉट नहीं डाला तो देखिए आपके ऊपर है बिलीव करें या ना करें, अगर मुझे करना है तो, तो मैं लॉस ही क्यों बताता आपको, पर मैं लॉस भी बताता हूँ, प्रॉफिट भी बताता हूँ कि ऐसी एक्सपेक्टेशन नहीं रखनी चाहिए कि जो प्रॉफिटेबल है उसका हर ट्रेड में प्रॉफिट हो रहा है। मतलब आप समझ रहे हो, आप मेरे से ये एक्सपेक्टेशन मत रखना कि मेरी हर ट्रेड में प्रॉफिट होता है, लॉस मेरा भी होता है, खराब दिन मेरे भी जाते हैं, बट मुझे पता है कि मुझे मार्केट में क्या चीज़ें करनी है, मुझे अपना डिसिप्लिन कैसे फॉलो करना है, जिस कारण मैं यहाँ पर हर वीक में प्रॉफिटेबल हो जाता हूँ, हर मंथ में यहाँ प्रॉफिटेबल हो जाता हूँ। कई दिन भी मेरे खराब गए, कई ट्रेड्स भी मेरे खराब गए। तो आप समझ रहे हो एक्सपेक्टेशन उतना हाई मत रखा करें किसी से भी। आप यूट्यूब में किसी को भी देखते हैं ना, लॉसेस सबके होते हैं, भले वो आपको दिखाता हो या ना दिखाता हो। जो आपको नहीं दिखाता है समझिए उसके भी लॉस हो रहे हैं, जो आपको दिखा रहा है मान लीजिए ऑनेस्ट है इसके भी लॉस हो रहे हैं। तो यही मुझे डर लगता था कि अगर मुझे लॉस हो तो दिखाऊंगा, पर फिर मैंने सोचा समझा कि आखिर अगर मैं आपको ये बात समझा सकूँ कि आप क्या एक्सपेक्ट कर रहे हो मेरे से, तो फिर मुझे क्यों ख़राब लगेगा। मतलब कई लोग ऐसा एक्सपेक्ट करने लगते हैं लॉस ही नहीं होता, जिस दिन मैं अगर लॉस पोस्ट कर देता तो उस दिन बोलते हैं और भाई मज़ा आ गया, तो ये स्वाद आ गया, ऐसी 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 वैसी पोस्ट आती है। तो एक्सपेक्टेशन ज़्यादा मत रखिए, लॉसेस मेरे भी होते हैं, लॉसेस सबके ही होते हैं। चलिए ये थोड़ा फालतू की बातें हो गई। अब यहाँ पर देखिए इस जगह के, अब मुझे अपना डायरेक्शन क्लियर था, ठीक है। अब मुझे यहाँ पर डायरेक्शन मार्केट यहाँ आ गया, यहाँ तक होल्ड कर रहा था। अब मुझे पता था कि मार्केट का ट्रेंड डाउन है। कई बार मैंने आपको ट्रेंड एनालाइज करना सिखाया कि यहाँ पर देखिए, यहाँ पर एक हाई एक हाई यहाँ लगा, मार्केट नीचे एक हाई यहाँ लगा, तो मेरे लिए अप ट्रेंड लगभग इस लेवल के ऊपर जाके मेरे लिए अप ट्रेंड दोबारा मार्केट होगा। तो मार्केट फिर यहाँ जाता है, यहाँ पर देखिए ब्रेकआउट देता है। बहुत सारे लोगों ने यहाँ कॉल बाइंग किया होगा, पर मैंने यहाँ पर कुछ नहीं किया। मार्केट ऊपर गया, एक डोजी कैंडल बने। मैं पहले सोच रहा था यहाँ डोजी कैंडल पे ही सेल कर देता हूँ, पर क्योंकि प्रॉफिट ज़्यादा था नहीं, प्रॉफिट तो थोड़ा ही बचा था ना, मतलब कॉस्ट टू कॉस्ट था लगभग, थोड़ा सा प्रॉफिट में ग्रीन में था, तो इसलिए मैंने यहाँ पर सेल नहीं किया। मैंने प्रॉपर वेट किया कि ये जगह ब्रेक करे। यहाँ पर देखो अब फिर से एक डोजी बनाया मार्केट ने, फिर मैंने यहाँ सेल किया और इसको पूरा इस लेवल के आसपास जब ये बड़ी ग्रीन कैंडल बनी ना तब मैंने एग्जिट किया। ये पूरा जगह मैंने होल्ड किया, ये भी पूरा जगह मैंने होल्ड किया। तो यहाँ पर बहुत अच्छा प्रॉफिट देखने को मिला, यहाँ दो सौ ढाई सौ पॉइंट के आसपास का ऑप्शन में कैप्चर हो गया था। अब देख रहे हो एक्सपायरी का यही फायदा होता है, एक्सपायरी में जो डेल्टा होता है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, तो जितना मूवमेंट आती है उतना प्राइस मिल जाता है। तो देखो एक ट्रेड मेरा यहाँ पर गलत हुआ बस कॉल साइड, उसके बाद मैं समझ गया मेरा डायरेक्शन क्या है। यहाँ पर भी मैंने पुट साइड में ट्रेड लिया, इस जगह पे भी मैंने पुट साइड में ट्रेड लिया, यहाँ फिर ऊपर गया, फिर हैमर बनाया, फिर ये ट्रेंड लाइन ब्रेक किया मैंने, फिर पुट साइड में ट्रेड लिया। मैं ये नहीं सोच रहा मैं ऊपर ट्रेड लूँगा, नहीं, मुझे डायरेक्शन क्लियर है नीचे। और एक्सपायरी के दिन जनरली मैं एक डेढ़ बजे दो बजे के बाद मैं ट्रेड नहीं करता हूँ, तो ये वाला पूरा जोन मैंने ट्रेड नहीं किया। आप लोग सोच रहे हो सर जीरो हीरो ट्रेड मिलता है, jackpot ट्रेड्स मिलते हैं, तो उस सब के चक्कर में मैं नहीं पड़ता। मुझे पता है मुझे एनालिसिस पे बिलीव करना है। ये देख, आप ये वाला मूवमेंट देख रहे हो, मार्केट ऊपर गया फिर नीचे आ गया, इसको प्राइस एक्शन से आप एक्सप्लेन नहीं कर सकते। यहाँ पर एक्सपायरी का ये मूवमेंट है, जो एक्सपायरी के दिन ये वोलेटिलिटी रहनी ही है, और खासकर आज मंथली एक्सपायरी था तो और अच्छा है। तो अगर आप सच में एक नए ट्रेडर हो तो आपको ये जगह ट्रेड नहीं करना चाहिए। जीरो हीरो मतलब या फिर जीरो का या फिर हीरो का, तो जीरो भी हो सकता है ना। तो आपके पास इतने पैसे थोड़ी है कि आप अपने सारा अमाउंट जीरो करने बैठो। हीरो होगा तो होगा, हीरो करने की ज़रूरत नहीं है। मैं थोड़ा थोड़ा पैसा हर रोज़ कमा लूँगा चलेगा, पर मैं जीरो करने के लिए रेडी हूँ, इसलिए मैं जीरो हीरो ट्रेड्स पर फोकस नहीं करता हूँ। ये पूरा एरिया मैंने यहाँ पर ट्रेड नहीं किया, मैंने छोड़ दिया। तो आज के दिन से क्या सीखने मिलता है? आज के दिन से एक चीज़ मैं आपको बता रहा हूँ कि अगर कभी भी आपका लॉस होता है ना, तो आप लोग ये मत सोचा करें कि अरे सर ने यहाँ पोजीशन रिवर्स कर लिया था, ये तो वो कर लेता है, वो तो ये कर लेता है, चलो मैं भी यहाँ कॉल साइड में लॉस हुआ पुट बाय कर लेता हूँ। नहीं, लॉस होने से इसको बोलते हैं मार्केट के साथ फाइटिंग। मतलब मैंने अपना पोजीशन रिवर्स किया क्योंकि मुझे लगा मार्केट नीचे जा रहा है, एनालिसिस वगैरह लगी मुझे नीचे जा रहा है, तो मैंने मार्केट से फाइटिंग किया। तो यहाँ पर मैंने एक्स्ट्रा रिस्क लिया, मतलब पहले ट्रेड में मेरा लॉस हो चुका था अच्छा खासा, उसके बाद भी मैंने एक्स्ट्रा रिस्क लिया। एक्स्ट्रा रिस्क क्यों लिया? क्योंकि मेरे पास प्रॉफिट है, मैंने मार्केट से पैसा कमा के अपने बैंक में डाल रखा, तो मुझे पता आज लॉस हो भी जाता है थोड़ा, तो कोई बात नहीं। तो यहाँ पर मैंने अपने एक रूल ब्रेक करके एक्स्ट्रा ट्रेड लिया, तब जाके फिर मैं यहाँ लॉस कवर कर पाया। पर अगर आप एक बिगिनर हो तो आप ये गलती मत करिएगा, क्योंकि आप अभी प्रॉफिटेबल हैं, आप वैसे ही आपका डीमेट लॉस में चल रहा है, तो लॉस में चलने के बाद अगर एक्स्ट्रा रिस्क लेते हैं ना तो हो सकता है आज रिकवर कर लो, कल रिकवर कर लो, पर एक दिन खराब आएगा जिस दिन आपका बहुत बड़ा लॉस हो जाएगा। बड़ा, बहुत बड़े बड़े जो लॉसेस होते हैं ना वो इसी तरीके से होते हैं। तो स्टार्टिंग में अगर लॉस हो जाता है तो उसको एक्सेप्ट कर लीजिए। अगर आपके रिस्क लिमिट के अंदर है तो ना अगला ट्रेड प्लान करिए, अगर आपके रिस्क लिमिट के अंदर नहीं है तो मत प्लान करिए। आप कल, कल हम उसके बारे में सोचेंगे, आज हम उसके बारे में नहीं सोचेंगे। ये वाला माइंडसेट रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ये वाला जो माइंडसेट है वो तभी काम आता है ना जब आपके पास अच्छा खासा प्रॉफिट हो जाए। मतलब आप मेरे पास प्रॉफिट है तो मैं रिस्क ले लेता हूँ, कोई बात नहीं लॉस हो जाए मैं बैंक से डाल दूंगा, बैंक में भी तो मार्केट का ही पैसा ना। तो इस तरीके से सोचना पड़ेगा, तो आप यहाँ पर ये वाला काम कर सकते हो। बिगिनर्स के लिए ये वाली चीज़ एकदम रिकमेंडेड नहीं है। आप रिस्क में पहली बात तो रिस्क ऐसा बनाइए कि कम से कम दो ट्रेड आप ले सको, दो तीन ट्रेड, इस तरीके से पर ट्रेड रिस्क को डिसाइड। ये सब चीज़ मैं क्लासेस में डिस्कस करता हूँ, कभी मौका मिला तो यहाँ भी डिस्कस कर लूँगा। चलिए इस वीडियो में इतना ही, मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।